तो सरकार चालू सत्र में किसानों से रिकॉर्ड तेजी के साथ गेहूं की खरीदारी कर रही है। पिछले साल पूरे सीजन में जितनी खरीदारी हुई थी, इस बार सरकार ने खरीद के उस आंकड़े को भी अभी से पार कर लिया है। सरकार ने बीते दिनों में गेहूं की खरीद के आंकड़ों की आधिकारिक जानकारी दी है।
सरकारी आंकड़ों के अनुसार अप्रैल में शुरू हुए चालू विपणन वर्ष में अब तक गेहूं की खरीदी एक सौ पचानवे लाख टन तक पहुंच गई है, जो पिछले साल की कुछ खरीदी के स्तर से अधिक है। रबी विपणन सत्र हर साल अप्रैल को शुरू होता है और अगले साल मार्च तक चलता है, लेकिन थोक स्तर पर खरीदी अप्रैल से जून के बीच होती है। इसका मतलब हुआ कि एक महीने से भी कम समय में पूरे पिछले सीजन से ज्यादा गेहूं की खरीदी हो चुकी है। सरकार ने बताया कि रबी विपणन सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में यानी अप्रैल दो हज़ार बाईस में मार्च दो हज़ार तेईस के दौरान एक सौ अट्ठासी लाख टन गेहूं की खरीदी हुई थी। वहीं चालू विपणन सत्र में छब्बीस अप्रैल तक ही गेहूं की खरीदी एक सौ पचानवे लाख टन की खरीदी हो चुकी है, यानी एक अप्रैल से शुरू हुई रबी विपणन सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान गेहूं की खरीदी पहले ही रबी विपणन सत्र दो हज़ार बाईस तेईस की कुल खरीदी स्तर को लांघ चुका है। सरकार का कहना है कि गेहूं की सरकारी खरीदी में इस तेजी से काफी हद तक किसानों को फायदा हुआ है। चल रहे गेहूं खरीदी कार्यों के दौरान लगभग इकतालीस हजार एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का एम एस पी पहले ही लगभग चौदह पॉइंट छियानवे लाख किसानों को दिया जा चुका है। आंकड़ों के अनुसार इस रिकॉर्ड खरीदी में प्रमुख योगदान तीन गेहूं उत्पादक राज्य पंजाब, हरियाणा और मध्य प्रदेश ने दिया है। इस साल अब तक पंजाब में जहां नवासी पॉइंट उन्नासी लाख टन गेहूं की खरीदी हुई है, वहीं हरियाणा में चौवन पॉइंट छब्बीस लाख टन और मध्य प्रदेश में उनचालीस पॉइंट छियालीस लाख टन का योगदान दिया है। कारणों की बात करें तो सरकार ने बेमौसम बारिश के चलते इस साल खरीदी में गुणवत्ता को लेकर किसानों को रियायत दी है। ऐसा देखा जाता है कि बेमौसम बारिश होने से गेहूं की फसल प्रभावित होती है और उनकी चमक कम हो जाती है। इसी कारण सरकार ने गुणवत्ता के मोर्चे पर रियायत दी है, जो तेज खरीदी का मुख्य कारण है। ब्यूरो।